Hey guys, welcome back to our YouTube channel life with Alina Aiza में आपका बहुत सारा वेलकम है। तो आज की Remedy बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाली है। आप लोगों को जैसे कि पता है कि रमज़ान आ रहे हैं, उसके बाद ईद आने वाली है, तो सब लोगों को इस टाइम पे होता है कि हमारी स्किन बहुत ज़्यादा ब्राइट दिखे, साथ ही साथ कॉम्प्लेक्शन जो है ना वो फेयर हो, बिल्कुल भी डल ना लगे और जो है ना उस पर मेकअप बिल्कुल स्मूथली अप्लाई हो जाए। तो इसके लिए हमें सबसे पहले अपनी स्किन केयर करनी पड़ती है, जिसके लिए हमें कोई भी एक अच्छी सी Remedy अपने ना इस टाइम पीरियड में, यानी कि रमज़ान वाले टाइम पीरियड में स्टार्ट करनी होती है, या कोई भी आपका इवेंट आ रहा हो तो आप उसके लिए भी ये Remedy स्टार्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले तो आप लोगों ने कर देना है चैनल को सब्सक्राइब अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर देना अगर पसंद आए तो शेयर भी कर देना अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। तो चलें स्टार्ट करते हैं अपनी Remedy. इस Remedy के लिए सबसे फर्स्ट इंग्रेडिएंट हमें चाहिए masoor dal. यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून masoor dal ले ली है। मसूर की दाल बहुत अच्छे तरीके से हमारी स्किन को ब्राइट करती है, हमारे कॉम्प्लेक्शन को फेयर करती है, क्योंकि इसके अंदर जो है ना ब्लीचिंग एजेंट होता है जो हमारी स्किन को बहुत अच्छे तरीके से ब्राइट करता है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट इंग्रेडिएंट की तरफ जो कि है राइस। आप लोगों ने टू टेबल स्पून राइस भी ले लेने हैं। राइस का मैं अपनी बेतहाशा वीडियोस में बेनिफिट्स का बता चुकी हूँ। कोरियन स्किन हो और साथ ही साथ कोरियन हो, जापानीज़ हो, वो सब जो है ना राइस को अपनी स्किन केयर में ज़रूर यूज़ करते हैं। तो आप लोगों ने यहाँ पर मसूर की दाल के साथ राइस भी ले लेना। अब चलते हैं अपने थर्ड इंग्रेडिएंट की तरफ जो कि है बादाम। बादाम आपको पता है बादाम में बहुत ही ज़्यादा रिच अमाउंट में प्रोटीन होता है और विटामिन ई होता है। विटामिन ई जो है हमारी स्किन से टैन को रिमूव करता है, साथ ही साथ जितने भी डार्क स्पॉट्स होते हैं उनको भी हमारी स्किन से रिमूव करने में हेल्प करता है। अब हमने करना ये है कि इन तीनों को हमने अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लेना है। टू टेबल स्पून हमें चाहिए मसूर की दाल के, टू टेबल स्पून हमें चाहिए चावलों के, और साथ ही साथ हमें पाँच से छः बादाम के पीस चाहिए। ये पाँच से छः हमें बादाम ले लेने हैं, ठीक है। इतनी क्वांटिटी में आपने लेना है, उसको अच्छे तरीके से आपने ग्राइंडर में पीस लेना है इन तीनों चीज़ों को। इसका एक बड़े अच्छे तरीके से फाइन पाउडर बना लेना है। तो जी यहाँ पर मैंने तीनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छे तरीके से पीस लिया है और इसका एक फाइन पाउडर बना लिया है। ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से इसका पाउडर बन गया है। ये मैंने पूरे वीक का बना लिया है। आप लोग चाहें तो इसके अमाउंट डबल करके पूरे मंथ का भी बना सकते हैं और अगर आप लोग चाहें तो इसको डेली बेसिस पर भी बना सकते हैं। लेकिन डेली बेसिस पर बार बार पाउडर बनाना बड़ा मुश्किल काम हो जाता है, तो मैं एक ही दफ़ा पूरे वीक का बना लेती हूँ और इसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर देती हूँ। जितना मुझे उस टाइम पर ज़रूरत होता है उतना मैं पाउडर लेती हूँ और साथ ही मास्क बना के अपने फेस पर अप्लाई कर लेती हूँ। यहाँ पर टू टेबल स्पून मैंने पाउडर ले लिया। अब जो है ना मैं इस पाउडर का बनाने लगी हूँ मास्क। आप लोगों की स्किन नॉर्मल है तो आप लोग इसका Face pack दूध या फिर दही के साथ बनाएंगे। अगर आप लोगों की स्किन जो है ना वो बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप लोग मलाई इसमें ऐड करके इसका Face pack बनाएंगे। अगर आप लोगों की स्किन ऑयली है तो आप लोग रोज़ वाटर या फिर कुकम्बर जूस ऐड करके इसका Face pack बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ दूध। दूध आप लोगों ने इतनी क्वांटिटी में लेना है जितना कि ये Face pack जो है ना एक नॉर्मल कंसिस्टेंसी में आ जाए।
इस Face pack के अंदर जो है ना चावल, बादाम और साथ ही साथ masoor dal का इस्तेमाल हुआ हुआ है। ये तीनों चीज़ें हमारी स्किन को ब्राइट करने में बेतहाशा हेल्प करती हैं। साथ ही साथ आप लोगों को पता है कि बादाम जो होते हैं उसके अंदर जो है ना बहुत अच्छी अमाउंट में विटामिन ई पाया जाता है, जो कि हमारी स्किन को बड़े अच्छे तरीके से ग्लो प्रोवाइड करता है। चावल खुद हमारी स्किन को बड़े अच्छे तरीके से जो है ना क्लियर बनाते हैं, स्पॉटलेस बनाते हैं और साथ ही साथ जितने भी हमारी स्किन पर डेड सेल्स होते हैं उनको रिमूव करते हैं। इसका Face pack अच्छे तरीके से बना लेना है आप लोगों ने। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने Face pack अच्छे तरीके से रेडी कर लिया। इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की फॉर्म में रखी हुई है, बहुत ज़्यादा ना रनी कंसिस्टेंसी में, थोड़ा सा मैंने थिक रखा है ताकि इजीली अप्लाई हो सके फेस पर। आप लोग इसको अपने हैंड्स पर भी अप्लाई कर सकते हैं और नेक पर भी अप्लाई कर सकते हैं। अब बात आती है कि इसको आप लोगों ने वीक में कितनी दफ़ा अप्लाई करना है। तो आप लोगों ने इसको एक वीक में तीन दफ़ा अप्लाई करना है, यानी कि ऑल्टरनेट डेज पर अप्लाई करना है। आप लोगों ने इसको जो है टेन मिनट्स के लिए अच्छे तरीके से अप्लाई कर लेना है। आप लोगों ने सबसे पहले अच्छे तरीके से अपनी स्किन को क्लीन करना है। उसके बाद इस मास्क की एक बड़ी अच्छी सी कोट कर लेनी है अपने फेस के ऊपर, जैसे यहाँ पर मैं कर रही हूँ। पर ये मास्क मैंने अच्छे तरीके से अप्लाई कर लिया है। अब आप लोगों ने दस मिनट के बाद करना ही है कि इसको अच्छे तरीके से इस तरह सर्कुलर मोशन में इसकी मसाज करते हुए इसको रिमूव करना है। उसके बाद जो है ना आप इसके रिजल्ट खुद देख सकेंगे, लाइव आपको इसके रिजल्ट्स मिलेंगे। कितने ही ज़्यादा आपकी स्किन में आपको चेंजेस नज़र आएंगे, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ब्राइट लगेगी, ग्लोई लगेगी, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा फ्रेश लगेगी। I hope so आपको ये Remedy पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो जल्दी से Remedy को लाइक कर दें, चैनल को साथ ही साथ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों तक आ सके। मिलते हैं इसी तरह की एक और इंटरेस्टिंग और यूजफुल वीडियो के साथ। रखिएगा अपना बहुत ज़्यादा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।